प्रदेश भर में बारिश खूब गैर बरपा रही है इस कड़ी में आजजिला चमबा के चुराहक शेतर से बादल फटने की खबर आई है हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टी प्रशासन की ओर से नहीं की गई है वहीं इस से किसी प्रकार की नुकसान को लेकर भी अभी कोई जानकारी नहीं मिली है चांजू नाले में पानी का बहाव बढ़ जाने के बाद यहां 38 मेगावाट के नेजी प्रोजेक्ट के दो बैरेच गेट खोल दिये गए है आशंका यह जताई जा रही है कि बादल फटने के कारण नाले का जल सर भारी रूप से बढ़ गया है अपुष्ट जानकारी केनुसा चांजू एक जल विद्धियू परियोजना से उपर लुनेक में बादल फटा है जिसके बाद परियोजना ने अपने गेट खोल दिये है उधर पुरिक्षेत्र में पानी का जल सर बढ़ने के जलते इसे बादल फटने की घटना बताया जा रहा है वहीं NHPC के परियोजना प्रबंधन को भी इस बारे में सूचित किया गया है ताकि समय रहते गेट खोल ले समेथ अन्य संभावनाओं पर घौर किया जा सके उधर प्रशासन की तरफ से इस बारे में कोई सूचना अभी तक जारी नहीं की गई है हाला कि ये बादल फटने की घटना की चर्चा जोरों पर है Bureau Report हिमाचल टॉप News